हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार। तो कैसे हैं मेरे नन्हे मुन्ने से प्यारे से दोस्त? और जैसा कि टेंथ क्लास आपने कर ली है <clears throat> और इलेवेंथ में आप आ चुके हो और इलेवेंथ के बैचेस आपने ज्वाइन कर लिए होंगे जहां भी आप पढ़ रहे होंगे, तो इलेवेंथ की आपकी स्टार्टिंग चालू होने वाली है। तो कुछ बातें आपको ध्यान रखने की जरूरत है। काफी साल के एक्सपीरियंस के बाद कुछ बच्चे मिलते रहते हैं और उनसे जब बात होती है तो बहुत सारी चीजें सामने आती हैं कि यार इलेवेंथ क्लास में ऐसा क्या हो जाता है कि बच्चे शुरुआत के दो तीन महीने के बाद हथियार डालना स्टार्ट कर देते हैं। मतलब अब वो कहते हैं कि यार हमें तो यार अब कुछ समझ नहीं आ रहा या हमसे नहीं हो पाएगा। इसके पीछे कारण बहुत सारे हैं, उनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। और अगर आपको jee neet क्वालिफाई करना है तो एकदम डट के मेहनत करनी होगी और कैसे करना है उसके बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो पहले अपन ये बात कर लें कि अभी तक आप टेंथ क्लास तक क्या सोचा करते थे, किस तरीके की आपकी सोच थी, और इलेवेंथ में आपको अपनी सोच बदलनी पड़ेगी बिल्कुल डेफिनेटली। क्यों ऐसा करना पड़ेगा? उसके पीछे पहला कारण है सिलेबस का डिफरेंस। सबसे बड़ा कारण है कि सिलेबस का डिफरेंस। टेंथ क्लास तक जो सिलेबस आप पढ़ते थे और इलेवेंथ क्लास में जो आपके सामने सिलेबस आता था वो बहुत भयंकर बड़ा हो जाता है। डरा नहीं रहा हूं, लेकिन सच बात है तो सच बतानी जरूरी है, है ना। टेंथ क्लास तक जो आप पढ़ते थे वो बहुत कम था। इलेवेंथ क्लास में एकदम इतना ज्यादा सिलेबस का डिफरेंस हो जाता है कि आप कोप अप नहीं कर पाते हो, आप उसके लिए तैयार नहीं रहते हो। तो पहले से ही बता रहा हूं कि सिलेबस आपका अथाह होने वाला है, बहुत सिलेबस होने वाला है, वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा अगर आपको क्वालिफाई करना है तो। अगर नहीं पढ़ोगे तो वो बच्चे कुछ ऐसे होते हैं जो नहीं पढ़ते शुरू के दो तीन महीने, तो वो अपनी स्ट्रीम चेंज कर लेते हैं, फिर उनका जो है सपना एकदम चेंज हो जाता है। तो अगर आपका सपना इंजीनियर और डॉक्टर बनने का है तो ये आपको बिल्कुल फॉलो करना पड़ेगा कि भैया सिलेबस अगर चल रहा है क्लास में तो वो आपको कवर करते हुए ही चलना है। इसके पीछे मेन रीजन है आपका जो अभी तक की सोच थी कि छोटे-छोटे चैप्टर होते हैं, ठीक है, उसमें कुछ क्वेश्चन होते हैं, रेगुलर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप उसको पढ़ लेते थे, याद कर लेते थे, रट लेते थे और आपका काम हो जाता था, बढ़िया परसेंटेज आपके आते थे, घर वाले खुश होते थे, वाह सर मजा आ गया। लेकिन अब कहानी बदलने वाली है। आइए इसी चीज को डिस्कस करते हैं। पहली बात, टेंथ से जब इलेवेंथ में आते हो तो बहुत मेजर गैप होता है, सिलेबस डिफरेंस। सिलेबस डिफरेंस जो है, यस, बहुत ज्यादा सिलेबस डिफरेंस होता है आपका टेंथ से इलेवेंथ में, और वो आपको कवर करना ही होगा। कैसे करोगे कवर? जहां भी आप पढ़ रहे हो, जो भी आपको पढ़ा रहा है, उन टीचर को फॉलो करना होगा, क्योंकि उनको पता है कि इलेवेंथ में क्या सिलेबस है, कितना ज्यादा है। आप तो टेंथ से इलेवेंथ में जा रहे हो तो आपको लग रहा है कि वही मजे वाले चैप्टर्स होंगे, ठीक है, कुछ कुछ चैप्टर्स में आपको मजा आएगा, लेकिन कुछ चैप्टर्स ऐसे होंगे जो खूंखार होंगे, वो आपकी मेंटल एबिलिटी के बियॉन्ड होंगे, लेकिन उसको आपको सीखना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, घिसना पड़ेगा, मतलब आपको इन्वॉल्व होना पड़ेगा इनडायरेक्टली उस चीज में, है ना। आपकी जो मेंटल एबिलिटी थी, ये कोई सब्जेक्ट वाली मेंटल एबिलिटी नहीं है, जो आपकी मेंटल एबिलिटी थी वो आपकी अभी टेंथ क्लास में क्या है, कम है।
इलेवेंथ क्लास में आप अपने आप को फील करते हो एकदम कि यार अब हम बड़े हो गए। ऐसा होता है ना, टेंथ क्लास में आपको ऐसा नहीं लगता है कि आप बड़े हो, लेकिन जैसे ही आप इलेवेंथ में आते हो, थोड़ी दुनियादारी देखते हो, तो आप अपने आप को बड़ा फील करते हो कि यार हम बड़े हो रहे हैं। तो आपकी जो सोच थी वो भी बदलेगी कि टेंथ तक जो आप, आपने पढ़ा, बचपन से लेकर टेंथ तक जो आपने पढ़ा वो अकेला आप इलेवेंथ में पढ़ोगे, ट्वेल्थ में पढ़ोगे, है ना। और ये सबके साथ ही होता है, तो आपको भी इस फेज से गुजरना ही होगा। बस पहले से कुछ तैयारियां आप रखोगे ना, भाई वीडियो पे आप ही ने क्लिक किया ना तो कुछ सीख लो जो सिखा रहे हैं, पहले से कुछ तैयारियां करके रखोगे ना तो आपकी राहें आसान हो जाएंगी। ठीक, आपके जो स्टडी आवर्स थे टेंथ में कम थे, इलेवेंथ में आपके बढ़ेंगे, बढ़ाने ही पड़ेंगे। स्टडी आवर्स में क्लासेस भी आपकी होंगी जो रेगुलर क्लासेस होती हैं वो, और आपको सेल्फ स्टडी भी करनी पड़ेगी खूब सारी, मतलब आपको स्टडी आवर्स बढ़ाने पड़ेंगे और वो आपको करना ही होगा। इतना आप हंड्रेड परसेंट अपने दिमाग में बिठा लो कि करना ही है, उसका कोई ऑप्शन नहीं, कोई अल्टरनेट नहीं है भाई, हार्डवर्क का करना ही है, है ना। तो पहले से ही दिमाग में रखो कि स्टडी आवर्स आपके बढ़ने वाले हैं। एप्लीकेशन पार्ट टेंथ में कम रहता है, लेकिन इलेवेंथ में एप्लीकेशन पार्ट ज्यादा रहता है। एक कॉन्सेप्ट पर डिफरेंट वेरिएशंस के आपको बहुत सारे सवाल मिलते हैं और उन सवालों को क्रैक करने के लिए आपको तरीके पता होना चाहिए। जो बैच के अंदर टीचर्स पढ़ाएंगे वो आपको पता ही चल जाएगा, है ना। वो जो सिखाएंगे वो आपको सीखना है बिल्कुल अच्छे तरीके से। और डिस्ट्रैक्शंस आपके इलेवेंथ क्लास में इतने बढ़ते हैं कि क्या बताएं। टेंथ क्लास में कम रहते हैं, लेकिन इलेवेंथ में आपके डिस्ट्रैक्शन बहुत बढ़ जाते हैं। क्यों? आपको लगता है आप बड़े हो गए, है ना, और आपको ऐसा लगता है कि अपुनिच भगवान है, तो ऐसा नहीं है भाई। तो आपको एकदम जमीन पे ही रहना है, चीजों को सीखना है और जितने भी डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको अलग साइड कर दो। आपके डिस्ट्रैक्शन में क्या आता है भाई, आपके दोस्त यार बन जाते हैं, आप घूमना फिरना स्टार्ट कर देते हो, फिर शुरुआत के दो चार महीने खराब हो जाते हैं, बस निपट जाते हो, फिर कहते हो आप नहीं हो रहा हमसे, ठीक, प्यार मोहब्बत में पड़ जाते हो आप। ये उम्र नहीं है अभी, आएगा समय कॉलेज में जब जाओगे, ये उम्र नहीं है अभी, ये क्वालिफाई करने की उम्र है कि भाई एक एग्जाम क्वालिफाई करना है मुझे। और भाई इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास जब आप पढ़ लेते हो ना, तो आपका थॉट प्रोसेस चेंज होता है, ठीक है, आपको मेहनत करना आ जाता है, आप घिसना सीख जाते हो कि यार किस तरीके से घिसना है। तो ये सारी की सारी चीजें आपके ओवरऑल डेवलपमेंट को करती है, ठीक है। आपकी कुछ हॉबी भी होगी, उसको भी आपको लेके चलना है और पढ़ाई भी साथ साथ करनी है। हॉबी के लिए भी आपको टाइम निकालना है, माइंड फ्रेश करने के लिए। भाई पढ़ाई से भाई मन भर गया कि यार बहुत पढ़ लिया, तो चलो आपकी जो हॉबी है वो कर लो, तो आपको उसके लिए भी टाइम निकालना पड़ेगा। लेकिन जैसे मोबाइल गेम में फंस जाते हैं, फंसे हुए हैं भाई मोबाइल गेम में, गेमिंग ही चली जा रही है। गेम खेलो तो थोड़े से आउटडोर गेम खेल लो, क्रिकेट खेल लो, बैडमिंटन खेल लो, टीटी खेल लो, या जो भी आपको गेम आता है वो खेल लो, वो माइंड फ्रेश के लिए होता है, ठीक है। तो इन सब डिस्ट्रैक्शन में नहीं पड़ना है। आपके सामने जो आएंगे बिल्कुल आएंगे, डेफिनेटली सबके साथ आते हैं, आपके साथ भी होगा ये। तो पहले से ही तैयार रहो इन सब चीजों के लिए। अब करना कैसे है उसके बारे में बात कर लेते हैं।